हमारे भारत में लड़कियों से ज्यादा तो लड़कों की संख्या है अब भारत की बाद क्या करे पूरी दुनिया का यही हाल है जिधर देखो उधर लड़की, मैट्रों में लड़की, सणक पर लड़की, इवन आफिस में भी हजारों लड़की लड़कों की संख्या इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि क्लास में परिक्षा देने बैठो तो लड़कियों से ज्यादा लड़की ही निज़र आते कई बार तो इतने लड़के देखकर लड़कया नर्वस तक हो जाती है लेकिन क्या हो जब इसकी उलट स्थिती पैदा हो जाए क्या हो अगर सौ लड़कियों के बीच एक लड़का फस जाए वैसे आप सोचिए क्या हो सकता है जहां एक युवक छात्र exam hall में administrator की गलती की बजह से इतना नर्वस हो गया कि बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ा और उसके बेहोश होने की कोई और बजह नहीं बलकि लड़किया थी चलिए पूरा माजरा जान लेते हैं दरसल मनीश नाम का लड़का बारवी क्लास में पड़ता है उसके admit card per sex के कॉलम में male की जगह female लिखा हुआ था अब ये मनीश की गलती थी, form भरने वाले की गलती थी या फिर board के ओर से misprint का case है इस बारे में अभी तक कोई जानकारी हाथ नहीं लगी है लेकिन पूरे मामले की शुरुआत यहीं से हुई है जब form filling के समय गलती हुई तो इसी वज़ह से उसका exam center लड़कियों के बीच पड़ गया और 500 examiner's छात्राओं के बीच जब एक लौती छात्र ने खुद को अकिला पाया तो वह नर्वस हो गया इसके चलते हैं उसे घपराहट हुई और बेचैने भी होने लगी और फिर तब यत बिगडने पर उसे अस्पताल में भरती करवाना पड़ा वीडियो देखिए कैसे यूवक को होश मिलाने की कोशिश की जा रही है इतनी नर्वसनेस तो कभी किसी लड़के को तक नहीं हो योगी जितना कि ये लड़का हो गया है अब चलो लड़का लड़कियों को देख कर नर्वस हुआ तो हुआ लेकिन एक्जामिनर ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी दरसल सिफ लड़कियों के लिए बनाये गए संटर पर एकलोते लड़के को देख सवाल पूछना तो लाजमी था इसलिए हर एक फैकल्टी लड़के से सवाल पूछते कि भाई तुम यहां कैसे आ गए जिससे लड़के की हालत और ज्यादा बिगड़ी और वह बेहोश होकर गिर पड़ा अब इस पूरे वाके पर मनीश रंकर की चाची का क्या कहना है वो भी सुनते जाएए इसके लगी हर्दस होगी है इसे के करण ही हर्दस होगी है इसे वाके हजारों में से एक होते है वैसे देखा जाए तो किसी की हालत पर हसना तो नहीं चाहिए लेकिन क्या करें जनाब हम भी इंसान है हसी आही जाती है तो ऐसे ही वीडियो उसको देखने के लिए आप जुड़े रहे जेबीटी लाइब के साथ नमस्कार